भरतपुर से हैं रवी जी स्वागत है आपका अ जी सर सवाल कर लीजे मीडम मुझे नहीं लगती है नहीं लगती कब से दिक्कत है अमर बता दीए अपनी अठतर साल है अठतर साल हाँ जी अरे आपकी तो बिल्कुल लड़कों वाली आवाज लग रही है चलिए ठीक है दिखिए नुसका भी मताता हूं उससे पहले ये देखे ये गर्दन ऐसे करें ये आप तीन मिनट तक अपनी गर्दन ऐसे करें इससे आपके चक्कर आने बंद हो जाएंगे और फिर ऐसे ऐसे ये आप करते रहें तीन तीन मिनट तक ठीक पंदरा दिन में आपको चक्कर आने बंद हो जाने चाहिए अगर आप इमानदारी से करेंगे जितना मैंने कहा है तीन तीन मिनट करना है यह अब राप एट का मामला तो सौफ धनिया अलसी सौफ धनिया अलसी और सौट पिसे बोलता हूँ सौफ सौट सौफ सौट जीरा अजवाएं धनिया मेती अलसी साथ चीज़े होगी सौंफ सौंट जीरा अजवाइन धनिया मेथी का दाना और अलसी एक बार और बोल देता हूं अब लिखने में अगर रह गए हूं सौंफ सौंट जीरा अजवाइन धनिया मेथी और अलसी इन साथ चीज़ों का सौ सो ग्राम लेकर पौडर बनाके रख ले और सुबा शाम एक एक चम्मच खाएं नमक जैतून के पानी से नमक जैतून असली खरीदे नकली बहुत मिलता है नमक जैतून का पानी दो चुटकी नमक जैतून पानी में मिलाएं इस पानी से यह साथ चीज़ों का पाउडर दिन में दो बार खाएं खाने से पहले भी खा सकते हैं और बाद में भी खा सकते हैं